सिलेबस जो है कंप्लीट हो जाएगा और आज ही क्लास में ट्वेंटी क्वेश्चन होने वाले हैं। और ध्यान रहे आपको इस क्लास की जो आपको पीडीएफ और ऑनलाइन टेस्ट है वो आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए, आप फिर मुझे कमेंट करोगे कि भाई पीडीएफ में आंसर की नहीं है, तो ध्यान रखना मेरी बात को, इस क्लास में मैं सभी क्वेश्चन के आंसर दूंगा। उसके बाद आप चाहे तो फिर वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन टेस्ट लगा सकते हैं, फिर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ये क्लास अपलोड करने के ठीक दो घंटे बाद आपको वेबसाइट पर ऑनलाइन टेस्ट और पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं क्लास को करता हूँ स्टार्ट, क्योंकि भाई जल्दी आप लोग के एग्जाम होने वाले हैं, तो जितना हो सके प्रैक्टिस में लग जाइए। क्लासेस मैंने सभी सब्जेक्ट के कंटिन्यू चलाए रखी हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर करके प्लेलिस्ट में आप जा करके देख सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सभी प्लेलिस्ट का लिंक डाल रखा है, ठीक है। डियर, आज का जो हमारा चैप्टर है वो संप्रेषण कौशल है और इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड बेस्ड क्वेश्चन मैं आपकी क्लास में लाया हूँ। और पहला सवाल आप लोगों के सामने है कि पारिवारिक सदस्यों के मध्य होने वाला संचार क्या कहलाता है, है ना, उस चीज़ को आपको बताना है। देखिए जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में जो निमी वाला पैटर्न है उन्होंने इंग्लिश में क्वेश्चन दे रखे हैं, है ना, और हालांकि उठाए गए सब, सभी जो सवाल हैं वो आपके बुक से ही हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना जितने क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ महत्वपूर्ण ही है। चलिए पहला सवाल है तो आपको इसका आंसर बताना है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, पारिवारिक सदस्य के मध्य होने वाला संचार, उसको हम अनौपचारिक संचार बोलते हैं। डियर क्या बोलते हैं, अनौपचारिक। ऑप्शन आप लोग चेक कर सकते हैं, इसमें ए ही ऑप्शन इसमें सही आंसर चला जाएगा। क्या बोलेंगे, अनौपचारिक संचार। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, अच्छा संचार कितने, संचार के कितने तत्व होते हैं, ये क्वेश्चन ने पूछा है। जो संचार होता है उसके कितने तत्व होते हैं, तो ध्यान रखना उसको हम जो है सात तत्वों में डिवाइड करते हैं। कितने, सात तत्व उसके माने जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला, अगर आप बेसिक से पढ़ना चाहें कि भाई पूरा हमें बेसिक से बताइए तो, लेकिन वो अभी हमें हमारे पास समय नहीं है कि बेसिक्स में आपको करवा हूँ, तो धीरे धीरे प्रैक्टिस जितना करोगे क्वेश्चन की उतना आप लोगों के लिए बेहतर है। और मैं निमी के जो पिछले का साल का जो क्वेश्चन है वो भी लेकर आऊँगा क्लासेस में, तो आप लोग वो भी देख लेना। पूछ रहा है किस संप्रेषण में स्थिरता अधिक होती है, है ना, किस संप्रेषण में स्थिरता अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है और सही आंसर आपको यहाँ पर डिसाइड करना है कौन सा होने वाला है। तो संप्रेषण में स्थिरता अधिक होती है, स्थिरता तो भैया जो स्थिर की बात कर रहा है तो लिखित संचार ही होना चाहिए, तो जान सकते हो, है ना। ऑप्शन नंबर जो है भैया आपका सी ही आंसर यहाँ पर चला जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, प्रभावी संप्रेषण के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या आती है? प्रभावी संप्रेषण के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या आती है, ये सब सवाल आपसे पूछा है और इसका राइट आंसर आपको बताना है कि क्या होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर आपको सही आंसर बताना है। तो इस सवाल का जो सही आंसर जाना चाहिए वो प्राप्तकर्ता की अनिच्छा के वो करता है, मतलब ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का इसमें क्लियर आंसर हो जाएगा, प्राप्तकर्ता की अनिच्छा।
चलिए अगला, ऊर्ध्वगामी संप्रेषण में संदेश प्रवाह चलता है किसकी ओर? नीचे की ओर, ऊपर की ओर, है ना। आपको बताना है क्या सही आंसर होना चाहिए। भाई नीचे और ऊपर दोनों में एक ऑप्शन हो सकता है, आधा तो ये नहीं होगा, उपरोक्त में से कोई ये भी नहीं कट हो जाएगा। जल्दी से बताइए पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर। ऊर्ध्वगामी संप्रेषण में संदेश वाहक चलता है तो ऊपर की ओर चलेगा, ध्यान रखना कभी कभी ऊपर की ओर चलेगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, व्याख्या के आधार पर संप्रेषण का प्रकार है शाब्दिक, औपचारिक, अनौपचारिक या फिर विकर्णीय, है ना। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो ध्यान रखना शाब्दिक होगा। क्या होगा? शाब्दिक, अगर हम व्याख्या के आधार पर देखें तो। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस संप्रेषण में संदेश का प्रवाह चलता है? किस संप्रेषण में संदेश का प्रवाह चलता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो ध्यान रखना उसको आ, यार विकर्णीय नहीं होना चाहिए, ऊर्ध्वगामी गैर, मुझे लग रहा है इसमें एक ऑप्शन की कमी है, तो इसमें जो सही आंसर जाना चाहिए वो आ, उसको हम बोलते हैं अधोगामी, है ना, अधोगामी होना चाहिए, अधोगामी, ठीक है, अधोगामी होना चाहिए, अधोगामी संप्रेषण, ध्यान रखना इसमें होना चाहिए था डी ऑप्शन और इसमें शायद नहीं है, है ना। तो किस संप्रेषण में संदेशवाहक प्रवाह कौन से में चलता है? अधोगामी में चलता है, ध्यान रखना अधोगामी। क्लियर है। चलिए ध्यान रखना अधोगामी में। चलिए अगला क्वेश्चन, हाँ ये देखिए ऑप्शन इन्होंने यहाँ पर चेक कर दिया, देखिए डी ऑप्शन यहाँ पर दिया है अधोगामी संप्रेषण, ठीक है डियर। चलिए अगला क्वेश्चन, वार्ता करते समय हमें क्या करना चाहिए, है ना, तो ये आपसे पूछा है, तो ध्यान रखना वार्ता किसी आपसे कर रहे हो, है ना, तो ये इस, इस चीज़ में आपसे पूछा है। चलिए सही आंसर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर नाइन का, वार्तालाप करते समय क्या करना चाहिए? तो हमें क्या करना चाहिए, हमें वक्ता की बातों को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए भाई, है ना। भाई अगर कोई मान लीजिए आपसे बात कर रहा है, है ना, ये कैसे संप्रेषण की बात हो रही है कौशल की, तो अगर कोई आपसे बात कर रहा है तो ऐसा नहीं कि आप उसके बीच में हस्तक्षेप करोगे तो उसको बुरा लगेगा। तो हमें क्या करना चाहिए, हम जो वार्ता कर रहे हैं हमें उसकी बातों को ध्यान से सुनना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का सही आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन आपकी लाइफ स्टाइल से ही रिलेटेड होने होने हैं इसमें क्लास क्वेश्चन में, मतलब क्लास में, ठीक है, जो आपकी लाइफ टाइम होते हैं सिस्टम है। चलिए, अरे यार ये नौवा क्वेश्चन और फिर आठवां क्वेश्चन, ये क्या सिस्टम है? अच्छा, संप्रेषण में भाषागत बाधा को दूर करने का उपाय क्या होना चाहिए? संप्रेषण में भाषागत बाधा को दूर करने का उपाय क्या होना चाहिए, है ना। देखिए अगर भाषा में कुछ दिक्कत आ रही है, है ना, तो क्या होता है, अगर भाषा समझने योग्य हो, है ना, वो तो इसमें ऑप्शन जो जाना चाहिए वो भाषा समझने योग्य नहीं, स्पष्ट नहीं होगा, भाषा समझने योग्य हो, तो ए ऑप्शन सही आंसर चाहेगा इसमें, ठीक है, समझने योग्य होनी चाहिए भाषा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, राधा से कहना मुझे घर लौटने में देरी होगी, अपूर्व ने शोभित से कहा, यहाँ शोभित कौन है? यानी कि कोई राधा है वो कह रही है कि कोई भी हो सकता है, है ना, अपने भाई से कह रही है कि मुझे घर लौटने में देरी होगी। किससे कह रही है? राधा कह रही है किससे?
मतलब अपूर्व ने सो, शोभित से कह रही है ना, तो यहाँ पर शोभित क्या है, कौन है शोभित, तो आपसे बताना है। अपूर्व है उसका नाम, अपूर्व ने शोभित से कहा, तो जो शोभित है वो क्या होना चाहिए ये आपको बताना है। शोभित क्या है, एक किस्म से प्राप्त करता है। भाई जो अपूर्व है, है ना, वो क्या है, अपूर्व क्या है, अपूर्व एक किस्म से बता रहा है, है ना। अपूर्व ने तो कहा है शोभित से, है ना, कि राधा से कहना कि मुझे घर लौटने में देरी होगी। राधा कोई हो सकता है, ऐसा कोई रिलेटेड हो सकता है ना, राधा कोई जो इसकी रिलेटेड हो सकती है। तो अपूर्व कह रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखना, अपूर्व कह रहा है कि राधा से कह देना शोभित को, ठीक है भैया। तो शोभित क्या होगा, प्राप्त करता, कि उसने सुनी उसकी बात। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, माँ द्वारा पुचकारने पर बच्चे को हंस पढ़ना दर्शाता है, का हंस पढ़ना दर्शाता है, उसकी खुशी, उसकी सकारात्मक जो है प्रतिपुष्टि, माँ के प्रति उसके लगाव को, उसके हंसने के स्वभाव को। देखिए इस प्रकार से आपके मन में, आप मानिए कि एग्जामिनर क्या है, आपके मतलब माइंड से खेल रहा है, देखना चाह रहा है कि आप किस टाइप से जो है जवाब दे सकते हो। तो वो क्या कर रहा है, अपनी सकारात्मक जो प्रतिपुष्टि है उसको दर्शा रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखना इसमें ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। कभी ये लिख दो कि उसको हंसने का स्वभाव है, आप, आप ये नहीं बोल सकते ना, है ना। ये भी नहीं बोल सकते कि उसकी अपनी माँ से स्वभाव है, है ना, मतलब उसके हंसने का स्वभाव है। ये भी नहीं क्लियर कर सकते उसकी माँ, उसके माँ के प्रति उसका लगाव है, है ना, या फिर उसकी खुशी को भी नहीं बता सकते कि आप तो क्या क्या उसकी खुशी है ना, लेकिन उसकी सकारात्मकता जो प्रतिपुष्टि है जो उसी के टाइम के लिए है, तो वो हम दर्शा सकते हैं। तो बी ऑप्शन इसमें सही आंसर चला जाएगा। क्लियर है। चलिए, संचार हेतु सामंजस्य जरूरी है, है ना, संचार हेतु सामंजस्य जरूरी है। तो संप्रेक्षण और संग्रह के बीच ध्यान रखना, संप्रेक्षण और संग्रह के बीच, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का इसमें क्लियर आंसर हो जाएगा डियर। सही है। अगला क्वेश्चन, अच्छा संप्रेक्षण प्रक्रिया क्या है, पूछा है कि संप्रेक्षण प्रक्रिया क्या है, एक दीर्घगामी है, ठीक है, दीर्घमार्गीय, ठीक है, दीर्घमार्गीय होगा, द्विमार्गीय, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का सही आंसर इसमें चला जाएगा। क्लियर है। फोर्टी जो है आप लोगों का आंसर है फोर्टीन क्वेश्चन। संप्रेषण शब्द लैटिन भाषा के शब्द किस शब्द से उत्पन्न हुआ? ध्यान रखना जो हमारा संप्रेषण कौशल है उसको कम्युनिकेशन स्किल बोलते हैं, है ना, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन स्किल। तो कम्युन्यूज से ये लिया गया है, तो ध्यान रखिए इसमें ऑप्शन दिया गया होगा ऑप्शन नंबर डी कम्युन्यूज, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का सही आंसर जाएगा, क्योंकि इंग्लिश में क्या बोलते हैं चैप्टर को कम्युनिकेशन स्किल, जो आपके सेकंड ईयर में भी अब ऐड कर दी गई है, ठीक है, यही सब्जेक्ट आपके सेकंड ईयर में ऐड कर दिया गया है डियर। क्लियर है। अच्छा पंद्रहवा क्वेश्चन है कि संचार एक है, क्या है संसार, मतलब संचार, संसार बोल रहा हूँ, संचार आखिर क्या है, एक बेहद जटिल अंतक्रिया है, है ना, क्या है, एक बेहद जटिल अंतक्रिया। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का इसमें क्लियर आंसर हो जाएगा। सही है। अगला क्वेश्चन, पूछ रहा है सोलहवां क्वेश्चन कि सूचना संप्रेषण की तकनीकों में शामिल नहीं है। सूचना संप्रेषण की तकनीकों में शामिल नहीं है, क्या नहीं है शामिल, तो ये आपसे पूछा है। तो भैया इसमें जो सही आंसर जाना चाहिए, आ, इंटरनेट पर चैटिंग करना, ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। किसी को एक टक, हाँ ये हो सकता है, रेडियो पर गाने सुनना सब। देखिए इस, इसमें सबसे जो डिफरेंट ऑप्शन जा रहा है वो कौन सा है, वो है आपका बी ऑप्शन, किसी को एक टक देखना, सूचना संप्रेषण की तकनीकों में शामिल नहीं। देखिए सूचना की बात कर रहे हैं आप, मान लीजिए इंटरनेट पर चैटिंग कर रहे हैं, यानी कुछ सूचना प्राप्त कर रहे हो, है ना, कुछ सूचना प्राप्त कर रहे हो। रेडियो पर गाना सुन रहे हो, वो भी एक सूचना प्राप्त करना हुआ। समाचार पत्र पढ़ रहे हो, ये भी एक क्या हुआ कि आप किसी चीज़ से सूचना प्राप्त कर रहे हो। लेकिन आप, आपका दोस्त यहाँ पर बैठा, आप ऐसे बैठे हो, ठीक है, आप एक दूसरे को देख रहे हो, तो वो कोई सूचना प्राप्त थोड़ी हुआ है भाई। मन में ऐसा थोड़ी कम्युनिकेशन है कि आप ज्योतिष हो उसके मन की बात जान रहे हो, आप उसके मन की बात जान, ऐसा थोड़ी है। यानी कि किसी को एक मतलब एक ही नज़रों से देखते रहना, देखते रहना, है ना, देखते रहना, तो वो सिस्टम ये पूछ रहा है सूचना संप्रेषण। अब किसका एग्जाम्पल दो आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, आंखों से इशारा करना किस प्रकार का संचार है? इसका आंसर तो सब लोग दे दोगे, है ना। <laughs> आंखों से इशारा करना किस प्रकार का संचार है, तो सत्रहवां सवाल है और सही आंसर आपको बताना है। आंखों से इशारा करने की बात हो रही है। मौखिक है, लिखने वाला है क्या? नहीं है। वाचिक, मतलब वाचिक का मतलब क्या हो सकता है यहाँ पर, आ, मतलब आ, कुछ बोल के, है ना, तो शाब्दिक, है ना, ये सिस्टम में थोड़ा सा शाब्दिक मतलब लिखना फिर बोलना, ये भी इसमें आ रहा है, ठीक है। और अशाब्दिक, अशाब्दिक, तो अशाब्दिक इसमें सही आंसर जाना चाहिए, ना कि वो बोल के बता रहा है ना वो लिख के बता रहा है, है ना, अशाब्दिक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी, आंखों से इशारा करना। समझ गए मेरी बात को, क्लियर है। अगला सवाल, अच्छा परंपराएं एवं विश्वास संचार में क्या करती हैं, है ना। अच्छा ये इस सवाल का बचे संचार आपने देखा होगा, मतलब परंपराएं की बात कर रहा हूँ मैं, परंपराएं जो होती हैं, परंपराएं एवं विश्वास, किसी के प्रति विश्वास या फिर आपके पुराने जो परंपराएं होती है वो संचार में क्या पहुंचाती है, बाधा पहुंचाती है, सहायता करती है, फिर भूमिका निभाती है, फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, है ना। तो देखिए एग्जामिनर जो है आपके मतलब जो है मन में एक किस्म से पूछ रहा है, देखो आपको रियलिटी शो बताना है, मतलब रियलिटी बताना है, है ना। देखिए आपने देखा होगा, आपने अक्सर कहावतें सुनी होंगी कि किसी पर भी विश्वास मत करना, समझे ना मेरी बात को, कि किसी पर भी विश्वास मत करना। और कुछ ऐसी परंपराएं होती हैं जो संचार में क्या करती हैं, किस्म से बाधाएं बनती हैं, सहायता नहीं करती, बाधाएं बनती है। हाँ भूमिका कुछ निभा सकती है लेकिन वो उतने नहीं है, है ना। और विश्वास की बात भी हुई, अगर हम सिर्फ परंपराओं की बात करें तो थोड़ा सा चेंज हो सकता है क्वेश्चन, लेकिन इसमें विश्वास भी आ गया है। लेकिन आपने देखा होगा किसी पर भी विश्वास मत कीजिए, अपने आप पर विश्वास रखना, क्योंकि विश्वासघात होता है तो क्या बनती है, किस्म से बाधा पहुंचती है। तो ये इस, इस संबंध से भी आप इसको रिलेट कर सकते हो। तो ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। कभी आप इसमें अंदर घुस जाओ क्वेश्चन में और लगाया हो कि भूमिका निभाती है, कोई करेगा सहायता करती है, इस प्रकार से ये क्वेश्चन बिल्कुल ऑप्शन गलत हो जाएँगे आपके। यहाँ पर ऑप्शन नंबर जाएगा आपका ए ऑप्शन, बाधा पहुँचाने का काम कर सकती हैं किस्म से। ठीक है डियर, समझ गए मेरी बात को। चलिए अगला सवाल है कि प्रॉक्सिमिक्स का अर्थ क्या है, है ना, इसका अर्थ आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 19 का। तो इसका क्या होता है, संचार के दौरान रखी जाने वाली व्यक्तिगत शारीरिक दूरी। अच्छा, एक, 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 एक मैं ट्रिक बता रहा हूँ आपको, ध्यान रखना मेरी बात को, जो मैं भी अक्सर यूज़ किया करता था एग्जाम में, ठीक है, जब भी टिक मार्क क्वेश्चन आते थे, है ना, तो जब मुझे किसी सवाल का आंसर नहीं पता होता था तो मैं क्या काम करता था कि जो सा भी मुझे ऑप्शन सबसे बड़ा दिख रहा है, मान लीजिए मुझे इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता, ठीक है, मतलब ये मैं ये मैं बता रहा हूँ 95 आंसर यही होता है, ध्यान रखना मेरी बात को, ठीक है। मैं अपनी ओर से बता रहा हूँ भाई, वैसे तो आप कर सकते हो, आपकी इच्छा है, लेकिन मैं एक तरीका बता रहा हूँ, वो आपकी इच्छा है आप करो या ना करो, लेकिन ये फॉर्मूला तभी यूज़ करना तब जब आपको ये क्वेश्चन का आंसर ना पता हो और आपको मन में लग रहा है कि भाई मैं इसको छोड़ कर आऊँगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, वो ए बी सी डी वाला तो मैंने आपको बता रखा है, उपरोक्त सभी और या फिर ए बी दोनों, है ना, उसका तो मैंने आपको बताया, लेकिन एक फॉर्मूला जो है जो मैं भी अक्सर यूज़ करता हूँ, मतलब करता था, है ना, जब मैं, हालांकि मैंने भी I T के एग्जाम दिए हैं भैया, ठीक है। और तो ध्यान रखना, जो भी ऑप्शन मुझे बड़ा दिखता था, मतलब मुझे लग रहा है कि हाँ ये मैं छोड़ने वाला हूँ क्वेश्चन और मुझे इसका आंसर नहीं पता, मैं सब मैं क्या करता था कि जो भी मुझे आंसर बड़ा दिखता है, है ना, ऑप्शन का जो भी आंसर का जो भी मुझे बड़ा दिखता है कि हाँ ये थोड़ा लंबा चौड़ा है, और मैं उसी पे टेक कर देता और वो मतलब 95 ऐसा चांस हुआ है कि ये सही होता है भैया, क्योंकि ऑप्शन आपको हिसाब से दिए होते हैं, वो आंसर जो है हम आधा अधूरा नहीं लिख सकते, वो लंबा करके लिख सकते हैं। तो ये मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, बाकी करना ना करना वो उसकी आपकी इच्छा है, है ना। मैं सिर्फ मतलब तरीका बताया मैंने थोड़ा सा, तो ध्यान रखना कभी आप लोग इस बात को नेगेटिविटी में ले लो कि भाई आप तो ऐसे तुक्के मरवाने की बात कर रहे हो, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ भैया, ठीक है, वो आपके ऊपर है, डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए, अच्छा, व्यक्ति अपने पूरे दिन का कितना प्रतिशत भाग विभिन्न प्रकार की संचार क्रियाओं में संलग्न रहकर बिताता है, कितना प्रतिशत भाग? तो आ, संचार के इसमें उपलब्धि से बात कर रहे हैं तो सब लगभग लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट भाई करता ही करता है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर सेवेंटी फाइव परसेंट जो है आप लोगों का सही आंसर इसमें मान जाएगा। ये हम क्वेश्चन के हिसाब से चल रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना मेरी बात को। कभी आप ये बोलो कि वो नहीं करता है, मैं तो नहीं करता, तो मतलब हम बुक के हिसाब से चलना है हमें, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये कम्युनिकेशन स्किल के कुछ ट्वेंटी क्वेश्चन थे जो अगली क्लास होगी, बाकी जो बचे हुए क्वेश्चन मैं अगली क्लास में डिस्कस करवा दूंगा। अब अगर ऑनलाइन टेस्ट लगाना है तो आपको वेबसाइट पर जाना है।